Class ninth physics unit number three dynamics lecture number one. तो आज के इस लेक्चर में हम dynamics, force, inertia और momentum के टॉपिक्स को कवर करेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं चैप्टर के नाम से। तो चैप्टर का नाम क्या है? What is dynamics. तो ये dynamics होता क्या है, तो आज इस लेक्चर में हम इसको तफसीलन पढ़ेंगे। तो dynamics Physics की ब्रांच में से एक ब्रांच है। जैसे कि Physics की एक ब्रांच है मैकेनिक्स, ये आपने चैप्टर नंबर वन में ब्रांचेस ऑफ Physics में पढ़ा है, ठीक है। उस मैकेनिक्स की ब्रांच में से एक ब्रांच है dynamics. तो dynamics है क्या? Dynamics मैकेनिक्स की ऐसी ब्रांच है जिसके अंदर motion को स्टडी किया जाता है और इसके कोज को भी स्टडी किया जाता है। फॉर एग्जांपल, मैं अपनी बात को और सिंप्लीफाई करता हूँ। जैसे कि एक गाड़ी मूव कर रही है, उसकी मूवमेंट को तो स्टडी किया जाएगा, लेकिन ये साथ डिस्कस किया जाएगा कि वो किस वजह से मूव कर रही है, ठीक है। तो आइए इसकी डेफिनेशन लिखते हैं। It is the branch of mechanics that deals with the study of motion and its cause. तो यही बात जो मैंने उर्दू में कही थी, यही बात मैंने इंग्लिश में लिख दी कि ये एक मैकेनिक्स की ब्रांच है जिसके अंदर हम motion को स्टडी करते हैं और इसके कोज को स्टडी करते हैं, तो इसको हम dynamics का नाम देते हैं। तो आइए अब force के टॉपिक पर मूव करते हैं। तो मैं सबसे पहले लिख देता हूँ what is force. तो सबसे पहले मैं आपको एक छोटी सी एग्जांपल दे देता हूँ कि जब आप एक दरवाजे को खोलते हैं, अपने घर में आपका दरवाज़ा होगा, उसको आप जब खोलते हैं तो आप उसको मूव करवाते हैं। एक एग्जांपल ये हो गई। या फिर आप एक मूविंग ऑब्जेक्ट को स्टॉप करवाते हैं। फॉर एग्जांपल आपकी साइकिल चल रही है तो आपने उसको स्टॉप करवाना है, तो आप क्या करेंगे, ब्रेक दबाएंगे। एक ये एग्जांपल हो गई। फिर, फिर आप बैट बॉल खेल रहे हैं तो बॉल आपकी तरफ आ रहा है और आपने उसको हिट किया है बैट से, तो वो बॉल दूसरी तरफ चले गई है। एक एग्जांपल ये हो गई। तीन एग्जांपल्स दी। अब तीन एग्जांपल को मैं दोबारा रिवाइज करता हूँ। मैंने पहले कहा कि आपने दरवाज़ा खोला, आपने क्या किया, आपने एक Force लगाई, एक ताकत लगाई, उस ताकत का नाम Force है। फिर आपने क्या किया, आपने साइकिल को रोका, आपने ब्रेक लगाई, अब इस ब्रेक का नाम क्या है, इस ताकत का नाम क्या है, Force है। फिर आपने क्या किया, फिर आपने जब बैट से बॉल को हिट किया, आपने एक Force लगाकर जो बॉल सीधी आ रही थी आपने उसको हिट किया तो उसकी डायरेक्शन भी चेंज कर दी। ठीक है, तो इसका मतलब क्या हुआ, हम Force को कह सकते हैं ऐसे कि ऐसी ताकत जो किसी चीज को मूव करवाती है या मूव करने पर मजबूर करती है, ठीक है, या फिर रोकती है या रोकने पर मजबूर करती है, या फिर एक मूविंग बॉडी की या एक हरकत में बॉडी की डायरेक्शन को चेंज कर देती है। फॉर एग्जांपल, दोबारा मैं एग्जांपल्स को रिपीट करता हूँ कि एक ताकत ऐसी है जो मूव करती है या मूव करवाने पे मजबूर करती है। जैसे आपने दरवाज़ा खोला, दरवाज़ा बंद रहना चाह रहा था लेकिन आपने दरवाज़े को खोल दिया, उसको मजबूर कर दिया मूव करने पर। फिर आपने क्या किया, एक साइकिल चल रही है, वो चलना चाह रही है, लेकिन आपने क्या किया, उसको ब्रेक दबाकर स्टॉप कर दिया, मतलब रुकना चाह रही है तो आपने उसको ब्रेक लगाकर रोक दिया, मतलब उस Force ने उसको मजबूर कर दिया कि भाई तुम रुक जाओ। ठीक है, फिर तीसरी एग्जांपल मैंने दी थी कि किसी भी Motion ऑफ अ बॉडी की डायरेक्शन को चेंज कर देता है। जैसे एक बॉल आ रही है, स्ट्रेट आ रही थी, आपने हिट किया तो आपने एक Force लगाई तो उसकी वजह से उसकी डायरेक्शन भी चेंज हो गई और वो किसी और Motion में ट्रैवल करना शुरू हो गई। तो आइए जो मैंने उर्दू में बोला उसको थोड़ा इंग्लिश में ट्रांसलेट करके लिख देते हैं। A force, a force moves और टेंड्स, टेंड्स मीन मजबूर करना, मजबूर, ठीक है, और टेंड टू मूव, दरवाजे की एग्जांपल थी जैसे स्टॉप और टेंड्स टू स्टॉप, जैसे बाइसाइकिल की एग्जांपल थी, ठीक है। The motion of a body, आगे the force, force can also change the direction of motion of a body. जैसे बैट और बॉल की एग्जांपल थी। तो आपकी बुक के अंदर जो एग्जांपल्स हैं मैं उनको भी रिलेट कर देता हूँ साथ साथ। जैसे एक बंदा है दीवार को पुश कर रहा है तो वो एक दीवार पर Force अप्लाई कर रहा है। इसी तरह एक आदमी है जो रेड़ी को आगे की तरफ मूव कर रहा है, पुश कर रहा है, तो वो भी एक Force की वजह से रेड़ी को आगे की तरफ मूव कर रहा है। और मैंने बैट बॉल की एग्जांपल दे दी थी आपको कि एक क्रिकेटर है वो बॉल को हिट करके बॉल की डायरेक्शन को चेंज कर रहा है। ठीक है, तो इस तरह हमने Force का कंसेप्ट भी पढ़ लिया। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको Force का कंसेप्ट समझ आ गया होगा। तो अब हमारे पास एक नया कंसेप्ट आता है inertia. तो मैं इधर लिख देता हूँ what is inertia. तो inertia क्या है? तो inertia को मैं अपने तौर पर एक नाम देता हूँ जो कि है ज़बरदस्ती वाली Force. अब ये ज़बरदस्ती वाली Force क्यों मैंने नाम दिया, इसको मैं एक्सप्लेन करता हूँ। अब आपने ध्यान से सुनना, मैं बात क्या कहने लगा हूँ। एक इंसान है, वो बैठा रहना चाहता है, ठीक है। अब कोई ऐसी Force होगी जो उसको तंग करेगी, वो बैठने पर मजबूर नहीं होगा, वो उठ खड़ा होगा। फॉर एग्जांपल, अब जैसे आप बैठे हैं तो आपकी मामा आ गई हैं, आपकी मामा ने कहा ये लो जी दस रुपये, मुझे बाहर से ये फलां चीज़ ला कर दो। तो आप पाबंद हो गए हो कि भाई आपको अब उठना पड़ेगा। क्या आ गया जी, एक ज़बरदस्ती वाला हुक्म आ गया। तो ये जो ज़बरदस्ती वाली चीज़ है ना, ये inertia है। तो अब हम इसको Physics में पढ़ते हैं। तो Physics में क्या है कि आप गाड़ी में बैठे हैं, ठीक है, आप आराम से बैठा रहना चाहते हैं, लेकिन जब आप गा-, आपकी गाड़ी सामने जा रही है तो आपके सामने एक बंदा आ गया, तो आपने ब्रेक्स अप्लाई की हैं। आप क्या कह रहे हैं कि मैं बैठा रहूं, जब आपने ब्रेक्स अप्लाई किए तो आपकी बॉडी आगे की तरफ मूव हुई है। आप क्या चाह रहे थे? आप चाह रहे थे कि मैं ऐसे ही बैठा रहूं, लेकिन आप आगे की तरफ मूव हुए हैं, तो वो एक ज़बरदस्ती वाली Force ने आपको आगे की तरफ मूव करवाया है, तो उसको हम inertia का नाम देते हैं। तो ये क्या है बेसिकली, एक रेजिस्टेंस टू the Motion है कि मतलब आप वो चीज़ नहीं करना चाह रहे होते जो वो चीज़ करवा देती है आपसे। तो इसकी डेफिनेशन लिखते हैं, inertia of a body is its property due to which it resist, resist means रोकना, any change in its state of rest or motion। ठीक है, ये वही बात तो उसने की है कि एक इंसान रेस्ट और Motion में रहना चाह रहा है, लेकिन वो उसकी रेस्ट और Motion की स्टेट को रोकना चाह रहा है, रेजिस्ट करना चाह रहा है उसके अंदर एनी चेंज को। ठीक है, तो इसकी एग्जांपल पढ़ते हैं। गलीलियो एक साइंसदान था, ठीक है, उसने ऑब्जर्व क्या किया कि जब एक बड़ी चीज़ को हिला दिया जाए, फॉर एग्जांपल एक ट्रक को आप धक्का लगाकर मूव करवाना शुरू कर देते हैं, फिर उसको रोकना बड़ा मुश्किल काम होगा, सिवाय अगर आप एक मोटरसाइकिल को धक्का लगाते हैं और उसको मूव करवा देते हैं। मोटरसाइकिल को तो एक बंदा ही रोक लेगा आराम से। और आपने नोटिस किया होगा कि जब हम एक बंदा भी ट्रक को हिला सकता है धक्का लगाकर, लेकिन वो फिर बड़ा मुश्किल काम होगा उसको रोकने के लिए एक आदमी के लिए। ठीक है, उसके बरक्स एक बंदा ही मोटरसाइकिल को हिला सकता है और एक बंदा ही मोटरसाइकिल को रोक सकता है। इससे हमने सीखा क्या, एक ज़बरदस्ती वाली Force इसमें है क्या कि जो ट्रक है एक दफ़ा हिल गया, उसने मूव करना शुरू कर दिया, तो अब वो अपनी मूवमेंट वाली पोजीशन में रहना चाह रहा है, लेकिन एक इंसान उसको रोकना चाह रहा है, उसके ऊपर inertia अप्लाई करना चाह रहा है। लेकिन अब लॉ क्या कहता है, अब लॉ कहता है कि जितना ज़्यादा मैस होगा उतना ज़्यादा inertia रिक्वायर होगा। ठीक है, मतलब उतनी ज़्यादा ज़बरदस्ती वाली Force हमें चाहिए होगी जितना बड़ा मैस होगा। इसका मतलब क्या हुआ, ये मैंने कहा है ट्रक और ये मैं कह देता हूँ बाइक है, ठीक है, ये बाइक है, ठीक है, मेरी ड्राइंग कोई अच्छी नहीं है तो ये कहते हैं ना ये बाइक है। तो बाइक क्या है जी, बाइक का inertia थोड़ा है क्योंकि उसका मैस थोड़ा है। मैस मीन्स वो कितनी बड़ी है, इसी तरह ट्रक बहुत ज़्यादा बड़ा है, इसका inertia ज़्यादा है। तो इसका मतलब क्या है? ज़बरदस्ती वाली Force, मतलब इसको रोकने के लिए भी ज़्यादा Force चाहिए, इसको एक रेजिस्ट Force चाहिए, इसको एक रोकने वाली Force चाहिए। और रोकने वाली Force को मैं क्या कह रहा हूँ? Inertia. जितना ज़्यादा मैस होगा उतना ज़्यादा inertia चाहिए होगा। तो अब इसकी एग्जांपल को दोबारा पढ़ लेते हैं। गलीलियो ने ऑब्जर्व किया कि it is easy to move the truck but very difficult to stop it, rather than it is easy to move a smaller object. मैंने बाइक की एग्जांपल ली, and easy to stop it. ठीक है, तो इस प्रॉपर्टी को नाम देता है गलीलियो inertia. और inertia क्या है जी? When the mass is greater the inertia is also greater. कि जितना मैस ज़्यादा होगा, मैस ज़्यादा होगा उतना ही inertia ज़्यादा होगा। ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ कि आपको inertia की डेफिनेशन और एक्सप्लेनेशन समझ आ गई होगी। तो आप चलते हैं Momentum के टॉपिक पर, जो कि इस लेक्चर का लास्ट टॉपिक है। तो मैं लिख देता हूँ what is momentum. तो Momentum क्या है? तो Momentum क्या है? Momentum of a body is a quantity of motion it possesses due to its mass and velocity. तो ये मैंने इंग्लिश में तो पढ़ दिया, तो अब इसका मतलब क्या है? अब हमने inertia में पढ़ा था कि जितना मैस होगा उतना ही हमें inertia रिक्वायर होगा। ठीक है, तो Momentum में क्या है? Momentum में एक छोटी सी एडिशन आ गई है। वो कहता है कि impact of a loaded truck, कि मतलब एक सामान से भरा हुआ ट्रक है, वो किसी आदमी के रास्ते में आ रहा है, चाहे उसकी स्पीड स्लो है, वो आदमी को कुचल देगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि मैस ज़्यादा होने से inertia ज़्यादा होगा और इसकी वेलोसिटी भी डिपेंड करेगी। ठीक है, जैसे एक आदमी है, वो ट्रक के नीचे आ जाता है, ठीक है, ऑब्वियसली मर जाएगा वो, ऐसी बात है ना। अब एक ट्रक है, फुल स्पीड से आ रहा है, वो आदमी को उड़ा भी देगा, ठीक है ना, वो आदमी को उड़ा देगा। और दूसरी तरफ एक मोटरसाइकिल है, वो स्पीड से आ रही है, वो एक आदमी को हिट करती है। आदमी इतनी जोर से उड़ के नहीं गिरेगा जितना एक ट्रक उसको मारे तो वो उड़ के गिरेगा। तो इसका मतलब क्या हुआ कि Momentum कैसे प्रोड्यूस होता है? Momentum मैस और वेलोसिटी के मेल से, मिलन से Momentum प्रोड्यूस होता है। एक नया कॉन्सेप्ट प्रोड्यूस होता है, उसको हम Momentum कहते हैं। तो हम Momentum की डेफिनेशन लिख सकते हैं। Momentum, Momentum is the is the quantity of a body, is quantity, बल्कि Motion लिखते ना तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। Is the quantity of motion of a body it possesses due to its mass and velocity. तो यही तो बात मैंने की है कि Momentum एक बॉडी की Motion वाली क्वांटिटी है जो कि मैस और वेलोसिटी के प्रोडक्ट से हमें मिलती है। तो इसकी और सिंप्लीफिकेशन की तरफ जाते हैं कि इसका एसआई यूनिट क्या है। एसआई यूनिट है इसका किलोग्राम मीटर पर सेकंड, और ये एक वेक्टर क्वांटिटी है। ये वेक्टर और स्केलर का डिफरेंस हम इसी चैप्टर में पढ़ेंगे आगे जाके, ठीक है। वेक्टर क्वांटिटी ये आपने याद रखना है कि ये कौन कौन सी क्वांटिटी होती हैं, ठीक है, ये एमसीक्यूज में पूछी जाती हैं। तो लेकिन मैं इधर भी रिवाइज करवा देता हूँ। वेक्टर क्वांटिटी ऐसी क्वांटिटी होती है जिसका मैग्नीट्यूड भी होता है और डायरेक्शन भी होती है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल इसको रिप्रेजेंट ऐसे करते हैं, ये जो ए, पूरा मैंने एरो लगाया है, इसकी जो ये लेंथ है फॉर एग्जांपल मान लो टू सेंटीमीटर है, तो ये इसका मैग्नीट्यूड हो गया, ठीक है। और ये किस तरफ को जा रहा है, ये ऊपर की तरफ जा रहा है, तो ये इसकी डायरेक्शन होगी, तो इसको हम वेक्टर का नाम देते हैं। तो ये जो Momentum है वो एक वेक्टर क्वांटिटी है, ठीक है। तो Momentum कैसे प्रोड्यूस होता है? मैस और वेलोसिटी के प्रोडक्ट से। तो इसकी एग्जांपल क्या है कि एक लोडेड ट्रक का इम्पैक्ट कमिंग बॉडी पर ज़्यादा होगा ड्यू टू Momentum, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।